सुबह की भूख हो या फिर शाम की चाय का नाश्ता, सैंडविच खाना हर किसी को हर समय पसंद होता है। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सैंडविच की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। बनाने में आपको 10 मिनट लगेंगे और खा के लोग आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। besan pudla sandwich बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में आधा कप बेसन ले लिया है। बेसन के साथ हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे तो उसके पहले एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दें। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो सिर्फ़ अदरक डालें, नहीं तो उसे भी स्किप कर सकते हैं। फिर हम इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच Garam masala powder और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। पुडला मतलब होता है बेसन का चिला। तो जो चिला बनाने के लिए हम बैटर बनाते हैं ना, सेम प्रोसेस से पहले हम ये बैटर बनाएँगे। तो यहाँ पे पहले मसालों को और नमक को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें पानी डाल के इसका एक गाढ़ा बैटर बनाएँगे। ध्यान रहे कि ये जो घोल है वो पतला नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें ब्रेड की कोटिंग करनी है इसे। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिला दें। आप चाहिए तो विस्कर का इस्तेमाल करें, उससे ये अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पे मैं स्पून हटा के ये विस्कर इस्तेमाल करती हूँ ताकि इसमें लम्स नहीं रहे। आप चाहिए तो हाथों से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए, हम इस बैटर को पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे। बेसन जो है वो पानी में थोड़ा सा फूलता है तो बैटर हमारा थोड़ा थिक हो जाएगा। सैंडविच बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये चार वाइट ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। आप इसमें ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बैटर रेडी हो गया, यहाँ पे ब्रेड है। अब हम एक सैलड बनाएँगे। तो उसके लिए मैंने प्याज, बंद गोभी और शिमला मिर्च लिया है। प्याज को मैंने बारीक काटा है, शिमला मिर्च और बंद गोभी को लंबाई में काटा है। तो यहाँ पे इन तीनों को अच्छे से मिला दें। इसके बाद इसमें नमक डाल दें। एक छोटा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर या फिर चिली फ्लेक्स डाल दें। एक छोटा चम्मच यहाँ पे नींबू का रस डाल दें। आप चाहिए तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। सबको अच्छे से मिला दें। तो ये हमारा सैलड जो है वो रेडी हो गया है, जो हम सैंडविच के ऊपर लगाएँगे। तो अब हम चलते हैं सैंडविच बनाने के प्रोसेस में। तो सैंडविच बनाने के लिए मैंने पहले से तवा गरम करके रखा है, इसके ऊपर तेल डाल दें। आप चाहिए तो butter का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर तेल butter मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को अच्छे से स्प्रेड कर दे और तवे को गर्म हो जाने दे। इसके बाद ये देखिए जो बैटर है ना, अब हम इसमें ब्रेड को डिप करेंगे और उसके बाद तवे पे डाल देंगे। गैस का फ्लेम आपको धीमा रखना है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये जो मैं स्पैचुला यूज़ कर रही हूँ, ये देखिए इसमें ये होल्स वाले हैं ताकि बेसन जो है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं जाए। और यहाँ पे दो ब्रेड के स्लाइसेस आप इसमें डिप करके, जैसे हम बेसन टोस्ट बनाते हैं ना वैसे ही बनाना है, बस इसमें थोड़ा सा अंतर दिखेगा आपको आगे। तो यहाँ पे ये दूसरा ब्रेड भी मैंने चिपका के रख दिया और इसके ऊपर और थोड़ा सेंटर में आप ये बेसन का घोल डाल दें। ब्रेड के ऊपर जो बेसन की लेयर है वो पूरा चिला जैसा आना चाहिए। अब हम इसके ऊपर ये सैलड रख देंगे। सैलड में आप अपने पसंद की बाकी सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर वापस थोड़ा सा बैटर डाल देंगे ताकि जब हम इसे पलटें तो बेसन जो है वो इससे चिपका रहे और हमारा सैलड जो है वो बाहर नहीं आए। गैस का फ्लेम थोड़ा सा चाहिए तो आप बढ़ा दें और बिना ढके आप इसे पकाएँ।
आप चाहिए तो तवे के किनारे ये जो एक्स्ट्रा ऑयल है उसे आप ऐसे इसके ऊपर डाल सकते हैं बेसन के ऊपर। तो बेसन जो है ना वो अच्छे से सेट हो जाएगा क्योंकि तेल यहाँ पे गर्म है और वो बेसन के ऊपर जाते ही वो उसे थोड़ा सा सेट कर देगा। तो यहाँ पे ये मैंने डाल दिया। गैस का फ्लेम आप यहाँ पे मीडियम कर दें और जैसे ही आपको लगे कि ये नीचे की लेयर अच्छे से सेट हो गई है, आप इसे सावधानी से पलट दें। ये देखिए, तो एक तरफ बेसन की कोटिंग दिख रही है, दूसरी तरफ हमने सैलड डाला है। अब हम इसके इस ऊपर वाले हिस्से में चीज़ डाल देंगे। चीज़ इसमें ज़्यादा इस्तेमाल करना है, लेकिन अगर आप चीज़ नहीं खाते हैं तो चीज़ के बिना भी आप इसे नॉर्मल टोस्ट कर सकते हैं, मतलब दोनों साइड अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पे ये चीज़ मैंने डाल दिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देती हूँ। आप इसके ऊपर चाहिए तो थोड़ा ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं। किनारों पे हल्का सा तेल डाल दें ताकि नीचे वाला जो बेसन है वो अच्छे से पक जाए। इसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसे पकने दें। जैसे ही चीज़ थोड़ा मेल्ट हो जाएगा, सेंटर में ऐसे कट लगा दें और उसके बाद इसे ऐसे फोल्ड कर दें। तो ये हमारी सैंडविच जो है वो बन के तैयार है। दोनों साइड अच्छे से पका ले, उसके बाद ही यहाँ पे गैस से निकालें। तो ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिफरेंट दिख रहा है ना। तो अब हम इसे काट लेते हैं। ये सैंडविच पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा क्योंकि हमने इसमें बेसन इस्तेमाल किया है और बेसन पकने में समय लगता है। तो दोनों साइड जब ये अच्छे से ब्राउन हो जाए तभी आप इसे तवे से उतारें। और ये हमारा चीज़ी बेसन पुडला जो है वो बनके तैयार है, मतलब सैंडविच। तो इसके ऊपर सर्व करने के पहले आप थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर दें, जैसे street style में मिलता है। तो यहाँ पे बेसन और चीज़ का जो कॉम्बिनेशन है, प्लस हमने जो vegetables यूज़ किए हैं, उसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही अमेजिंग आएगा। तो आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है। तो आप इस सिंपल Veg Sandwich की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये सैंडविच आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आप।